हेलो स्टूडेंट्स, अगला ध्यान से देखो, अगला कह रहा है समांतर चतुर्भुज। अब भैया ये समांतर चतुर्भुज आखिर कौन सी बला है, ध्यान से समझिए, क्लास एंड तक देखना। कह रहा है कि ऐसा चतुर्भुज जिसके सम्मुख कोणों का युग्म समांतर होना चाहिए, मतलब समांतर चतुर्भुज के लिए सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म समांतर होना चाहिए, इसमें सिर्फ एक से काम नहीं चलेगा जैसे समलंब में होता था। ठीक है, चलो समझते हैं पैरेललोग्राम क्या होता है। पैरेललोग्राम का मतलब ये होता है कि जैसे ये भी एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज है, ये भी समांतर चतुर्भुज है, ये भी है। अंतर समझो और मतलब समझो। ये समांतर है भुजा इसके, देखो आ, अगर मान लो मैंने इनका नाम लिख दिया ए बी और ये सी डी, तो बच्चा आप यहाँ पे ये देखो कि ए बी, ए बी का जो सम्मुख भुजा है ये सी डी है, है ना। यानी ए बी अगर हम आगे बढ़ाएं तो ऐसे जाएगी, और अगर सी डी आगे बढ़ाएं ये भी ऐसे जाएगी, कभी एक दूसरे को काटेगी नहीं। लेकिन अगर ए सी और इसकी सम्मुख भुजा बी डी को देखें तो ये भी क्या है, समांतर है। इनको आगे बढ़ा के देख लो, ये कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट या फिर बाइसेक्ट नहीं करेंगी, कोई मतलब ही नहीं है। ये अलग लाइन जाएगी, वो अलग, जैसे रेल की पटरी कभी एक दूसरे पे नहीं चढ़ती, कैसे मुड़ जाए, ऐसे सीधा जाती है ना, है ना। बाकी जहाँ क्रॉसिंग वगैरह होती, डबल ट्रैक होते, वो अलग बात है कि यहाँ चौराहा होता है, क्रॉसिंग वो अलग है, समझ गए। तो उसी तरह से ये भी है, ये है तो वैसे वर्ग आप जानते हो स्क्वायर है, इसमें भी अगर ऐसे आगे बढ़ाओगे तो ये कभी भी एक दूसरे को डिसा मतलब इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। इंटरसेक्ट मतलब प्रतिच्छेदित करना, जैसे आ, अरे ये होता ना यार, ये होता नहीं, ये इसमें होता ना, आगे बढ़ाते हैं तो एक दूसरे को जाके काट देता है, ये चढ़ गया एक दूसरे के ऊपर, समझ गए ना। तो ये होता है समांतर चतुर्भुज। अब इनकी तुम प्रॉपर्टी लिखोगे, वो प्रॉपर्टी क्या है कि प्रत्येक आयत एक समांतर चतुर्भुज होता है, प्रत्येक वर्ग एक समांतर चतुर्भुज होता है। इसके अलावा और भी बहुत से मुसीबतें हैं जो कि समांतर चतुर्भुज होती हैं। अभी वीडियो को पूरा देखना, बीच में कट रहा था, ये लो सॉरी इसके लिए। अब क्लियर है ना? चलो जल्दी करो भाई, लिख लो, बहुत जल्दी लिखो सभी बच्चे। और रेगुलर क्लास होती शाम को सात बजे से, चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हो तो। देखिए इनकी एक विशेष प्रॉपर्टी होती है बच्चा, वो क्या है आ, कि प्रत्येक प्रकार का जो आयत होता है, वर्ग होता है या फिर सम चतुर्भुज होता है, ये सभी एक प्रकार के समांतर चतुर्भुज हैं। तो याद रखना, कहीं भूलना नहीं अगर कहीं काम लगता है तो, ठीक है, क्योंकि इनकी प्रॉपर्टी जो है वो समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी से मैच खाती है। तो हम कह सकते हैं कि वर्ग भी एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज है, आयत भी एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज है, और जो एक होता है sam chaturbhuj, sam chaturbhuj को इंग्लिश में क्या बोलते हैं यार, रेम्बस बोलते हैं शायद ना, हाँ इसको क्या बोलते हैं, रेम्बस बोलते हैं। तो ये भी क्या होता है, एक प्रकार का समांतर चतुर्भुज ही होता है, क्योंकि इनकी भी सम्मुख भुजाएं आपस में समांतर ही होती हैं। चाहे जैसे भी बना लो आप समचतुर्भुज, उनकी भुजाएं क्या होंगी, आपस में समांतर ही होंगी, कोई ना कोई। आ, और इसमें मुझे कुछ कंफ्यूजन होता है कभी कभी, लेकिन आपको मैंने बना के दिखाया था ना अभी कई प्रकार का फिगर।
इसमें देखो कोई प्रकार का डाउट नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन तो मैं गलत बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर सभी साइड इक्वल होंगी तो वो आपस में समांतर होंगी एक दूसरे के, मतलब अपोजिट साइड, ये पक्का है। हाँ, अगर समचतुर्भुज नहीं होता तो ये ऐसे भी बन सकता था, ये ऐसे बन जाता, मान लो ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, तब तो वो ना बनता। लेकिन ये समचतुर्भुज भी तो नहीं होगा ना, फिर ये बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया। समचतुर्भुज होगा तो या तो ऐसे बनेगा, सीधा सीधा वर्ग की तरह बनेगा, और नहीं तो ऐसे भी बन सकता है, ऐसे भी, ये मतलब बराबर होनी चाहिए साइडें, ठीक है, सभी साइड आपस में बराबर होनी चाहिए। तो इसको लिख लो, ये हो गया आपका समांतर चतुर्भुज ना। अब अगला पढ़ेंगे, चलो जल्दी करो भाई, जितने भी नए साथी हैं वो सभी पूरा क्लास जरूर देखें, पुराने वाले भी देखें, हाँ ऐसा नहीं कि वो ना देखें। अगला है बच्चों, इसमें ध्यान देना समचतुर्भुज, इसकी डेफिनेशन आपके सामने है। ऐसा चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। भुजा का मतलब होता है साइड, यानी एक ऐसा क्वाड्रेटल जिसकी ऑल साइड इक्वल हो। जैसे एग्जाम्पल, ये साइड इसके इक्वल हो, ये मतलब सभी इक्वल हो, तो आप कह सकते हो वर्ग भी तो ऐसा होता है। हाँ बिल्कुल होता है। ये भी क्या है, एक प्रकार का समचतुर्भुज है। ये भी क्या है, एक प्रकार का समचतुर्भुज है। इसकी भी सभी साइड आपस में इक्वल हैं, मतलब अगर दो दो सेंटीमीटर हैं तो सभी दो ही होनी चाहिए। बस इसमें कोई नया है नहीं, ज़्यादा कुछ है भी नहीं। समचतुर्भुज का मतलब जिसकी सभी साइडें सम हो, सम मतलब बराबर हो बस, ठीक है। अब इसकी प्रॉपर्टी में अगर हम लिखने को कहें कि भैया समचतुर्भुज के और क्या गुण पर गुण है, तो वो तो पहले से वर्ग जैसे लग रहा था ना। आप लिखो इनकी और प्रॉपर्टी लिख लो, नीचे साइड दिख रहा है ना, जगह है, लिखिए इनके गुण लिखिए, समचतुर्भुज के गुण। तो बच्चा गुण में क्या लिखोगे आप, नंबर एक, सभी वर्ग, सभी वर्ग समचतुर्भुज होते हैं, क्योंकि वर्ग की भी यही डेफिनेशन है कि उसकी चारों साइड इक्वल होती हैं और समचतुर्भुज की वही है। तो सभी वर्ग क्या होते हैं, समचतुर्भुज होते हैं। इनकी दूसरी कंडीशन ये है बच्चा कि सभी प्रकार के समांतर चतुर्भुज, ठीक है, क्यों, आ, ये भी क्या होते हैं, सभी प्रकार के जो समांतर चतुर्भुज हैं वो एक प्रकार का समचतुर्भुज होते हैं। ऐसा है कि नहीं? चलो ठीक है, फिर इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। ये जान लो कि सभी प्रकार के जो समांतर चतुर्भुज हैं, क्या लिखोगे, सभी समांतर चतुर्भुज भी, सभी समांतर चतुर्भुज भी समचतुर्भुज होते हैं। ठीक है, लिख लो, सभी समांतर चतुर्भुज भी समचतुर्भुज होते हैं। क्यों जरूरी है क्या ये? नहीं, लेकिन आप ये लिख लो कि जो भी समचतुर्भुज होते हैं वो समांतर तो होंगे, ये तो कंफर्म है, ठीक है, जितने भी समचतुर्भुज हैं वो समांतर होंगे। लेकिन सभी प्रकार के अगर हम बात करें कि जो समांतर चतुर्भुज हैं वो भी समचतुर्भुज होंगे, तो ऐसा मुझे कुछ कंफ्यूजन लग रहा है अभी भी यार। एक मिनट रुक जाओ थोड़ा सा, मैं आपको आगे बताता हूँ। देखो हाँ तो देखो इसके निष्कर्ष ये निकलता है बच्चा कि सभी समांतर चतुर्भुज सम नहीं हो सकते हैं। नहीं, सभी समांतर चतुर्भुज sam chaturbhuj नहीं हो सकते हैं। क्यों? जैसे देखो ये आयत की तरह है, ये भी मैंने तिरछा बना दिया, ये भी क्या है, ये एक समांतर चतुर्भुज है, लेकिन ये सम नहीं है। क्यों? क्योंकि सम में चारों साइड इक्वल होती हैं। इसमें देखो ये आमने सामने की साइड इक्वल है, लेकिन ये क्या है, ये आपस में इक्वल नहीं है, मतलब चारों इक्वल नहीं है, लेकिन फिर भी क्या है वो आयत एक प्रकार से समांतर चतुर्भुज है, लेकिन वो sam chaturbhuj नहीं है। तो याद कर लो कि सभी प्रकार के जो समांतर चतुर्भुज हैं वो sam chaturbhuj नहीं हो सकते हैं, लेकिन सभी प्रकार के जो sam chaturbhuj हैं वो बच्चा समांतर चतुर्भुज हो सकते हैं। ठीक है, तो ये था आपका इसका एक मुख्य भाग। इसके बाद अगला आता है आयत और फिर इसमें एक है वर्ग। ठीक है, दोनों देखना बिल्कुल बहुत ही प्यार से।